अगर आप प्रेगनेट हैं तो आपको वियायाम जरूर करना चाहिए यह आपको आपके परिवार के लोग और डॉक्टर अक्सर सरह देते होंगी कि आप जानते हैं कि वियायाम करने से ना केवर हमारा तनाव दूर होता है मन शांत रहता है बलकि प्रेगनेट लेडी का बच्चा भी अंदर से काफी ज्यादा खुश और स्वस्त बन जैसे कि नॉर्मल दिनों में हम स्ट्रेचिंग कर सकते हैं रसी कूथ सकते हैं या फिर जंपिंग कर सकते हैं लेकिन प्रेगनेंसी के दौरान आपको ऐसा वियायाम बिल्कुल भी नहीं करना है क्योंकि इसकी वज़े से मिसक्याइज का खत्रा काफी बढ़ जाता है अगर आप प्रेगनेंसी के दौरान वियायाम करना ही चाहती है तो आप धीमिकती से थोड़े दूरी के लिए चल सकती है आप चाहे तो अपने घर से पाः की दूरी तै कर सकती हैं लेकिन ध्यान रखे कि जब भी आप वाक पर जाए तो अपने साथ अपने हस्बिन को लेक जरूर जाए कि की हो सकता है कि आपको बीच रास्ते में किसी चीज की जरत पड़ जाए अगर आप प्रेगनेट है तो आपको व्यायाम करना बहुत जरूरी है लेकिन केवल वही जिससे आपको मिस्कारज का खत्रा बिलकुल ना हो हलका फुलका व्यायाम करें वाकिंग करें अपने गार्डन में तहलिए और लेकिन किसी की भी मदद लेना बिलकुल न भूलिए इस वीडियो को देखिए और अपने व्यूस को हमाई साथ शेयर करें मेरी ब्यूटी और हेल्से रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए